नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं शुक्र के महापरिवर्तन के विषय में। शुक्र राशि बदल करके 11 दिसंबर को प्रवेश किए हैं वृश्चिक राशि में, जहां पर उनको केतु का साथ मिला। शुक्र का एक खास परिवर्तन प्रत्येक राशि पर अलग-अलग तरह से प्रभाव डालने जा रहा है। निश्चित रूप से ये आप सबके जीवन पर कई तरह के असर डालेगा, खास तौर पर आपके पर्सनल लाइफ को ये प्रभावित करेगा। केतु का ये खास परिवर्तन लगभग 20 से 25 दिन का होता है। गोचर से हमने ध्यान नहीं दिया, हम आपको बताने की कोशिश करते हैं शुक्र का ये परिवर्तन कितने तारीख से है। लेकिन खास तौर पे वृश्चिक में जब शुक्र परिवर्तन करके आ गए हैं तो अब असर क्या रहेगा मेष से लेकर मीन तक, यह जानकारी लेकर के उपस्थित हुआ। और साथ में एक बात और कि शुक्र अकेले नहीं है, वहां पर केतु पहले से ही विद्यमान है, तो केतु को भी लेके ध्यान देना होगा कि केतु का क्या असर रहेगा। मैं एक बार आपको जरा सा सर्च करके बता दूं कि ये शुक्र का परिवर्तन हो चुका है। मेष वालों को अगर हम बताएं कि शुक्र का एक खास परिवर्तन मेष वालों के अष्टम भाव में है। अष्टम भाव हमारे गुप्तांगों का होता है, कामिच्छाओं का होता है, रहस्यों का होता है, और यहां पर ये 3 जनवरी तक रहने वाले हैं। शुक्र का एक खास परिवर्तन जनवरी तक रहेगा, 3 जनवरी तक वृश्चिक राशि में। तो वही लगभग 20-25 दिन के लिए होता है एक खास परिवर्तन, 21 दिन इधर, 3 दिन उधर, 24 दिन। अष्टम भाव में आकर के मेष वालों को कुछ लांछन, कष्ट, समस्या, परेशानी दे सकते हैं। पॉजिटिव क्या देंगे? अगर अब तक आपका किसी के साथ संबंध नहीं था तो उसके लिए प्रेरित करके व्यवस्था दे सकते हैं। देखिए, बहुत ओपन बोलता हूं, बहुत ब्लंट बोलता हूं और बहुत सच बोलने की कोशिश करता हूं। कोशिश क्यों? इसका मतलब क्या झूठ भी नहीं, कुछ चीजें छुपाने की कोशिश करता हूं कि आप सुन करके हैरान परेशान ना हो जाए। वृषभ राशि सप्तम भाव पे आकर के ये राहु से दृष्ट होते हुए खास तौर पर आपके मैरिड लाइफ, पार्टनरशिप, बीमारी, अकस्मात कष्ट, शारीरिक कष्ट, एक्सीडेंट आदि को बढ़ावा देने की कवायद कर सकते हैं। अच्छा क्या करेंगे? मुझे नहीं लगता कि कुछ अच्छा कर पाएंगे। आगे हरी इच्छा है। तो अगर आपका वृषभ राशि वृषभ लग्न है तो आपको ये सोचना पड़ेगा। उपाय हम लास्ट में बता देंगे। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए खास परिवर्तन शुक्र का जो हुआ है वो छठे भाव में गया है। अब बारहवें के स्वामी होकर के ये छठे में आए हैं और हाँ छठे में आए हैं और पंचमेश भी इनके, मतलब पंचम पंचम के भी स्वामी हैं। लिहाजा संतान को लेकर के कुछ चिंता परेशानी, आपके ऊपर स्त्री, पत्नी, बहन, बेटी, प्रेमिका कोई, या आप स्त्री हैं तो भी स्त्री से खतरे की घंटी बजा रहा है। सावधान रहें, किसी को उधार उधार न दीजिएगा, फंस जाएगा। कर्क राशि पंचम भाव में आए हैं, 99.9% ब्रेकअप की संभावना बनती है। शिक्षा प्रभावित हो जाएगी, पेट की दिक्कत, लीवर और किडनी में समस्या हो सकती है। संतान को लेकर कोई अप्रिय समाचार आपको परेशान करेगा। पंचम भाव इन्हीं सबका है। चतुर्थ से द्वितीय है तो वाहन पर भी आपको खर्च करना पड़ सकता है। अब आप कहेंगे कि सब निगेटिव है तो पॉजिटिव क्या? पॉजिटिव होगा तब ना बताएँगे। सिंह राशि, सिंह राशि के लिए चौथे घर में है तो मां को अगर शुगर की बीमारी है तो बढ़ने वाली है। वाहन चोरी होने खोने की आशंका है। वाहन लोन आपका फेल हो जाएगा, मत अप्लाई करिएगा। मकान में कोई डिस्प्यूट या बहन के द्वारा किसी तरह की, बहन बेटी के द्वारा किसी तरह का लांछन भी लग सकता है। कन्या राशि तृतीय भाव में है, भाई बहनों के बीच विवाद पैदा करेगा, मित्रों के साथ विवाद पैदा करेगा, अनावश्यक शक होगा, लेकिन धार्मिक यात्राओं से कुछ लाभ मिलेगा। तुला राशि द्वितीय भाव में है, नेत्र संबंधी कष्ट दे सकता है, परिवार में वैमनस्य हो सकता है, आपके घर में कुटुंब में किसी सौतन के आगमन की संभावना बनती है, कोई सौतन आपको परेशान कर सकती है। तुला राशि वालों के लिए बहुत अच्छा शुक्र का ये परिवर्तन नहीं है, क्योंकि घर भाव है, राहु के साथ है, गुप्त और बलपूर्वक किसी सौतन के आगमन की संभावना बताता है। वृश्चिक राशि आपकी ही राशि में आए हैं, राहु के साथ उपस्थित हो गए हैं। पति पत्नी के बीच कुछ परेशानी, कुछ तनाव, कुछ आर्थिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ेगा, परंतु सप्तम पर इनकी स्वगृही दृष्टि, सप्तम भाव पर, वृश्चिक से सातवें पर अपने घर को देखकर दाम्पत्य जीवन को संभालने की पूरी कोशिश करेंगे और जीत जाएँगे। पार्टनरशिप देख लीजिएगा, थोड़ा संभालिएगा तीन जनवरी तक, लेन देन ध्यान से। धनु राशि, धनु राशि के लिए ये खास परिवर्तन बारहवें घर में है। बाहरी लोगों से धोखे की संभावना और पैसे का फंसना लगभग तय है। कुछ चारित्रिक पतन के ऊपर भी आप पर लांछन लग सकता है। कुंडली दिखा लीजिएगा। अगर आपकी राशि धनु है और कहीं कोई गुप्त अफेयर वगैरह, कहीं अवैध संबंध वगैरह होगा तो ध्यान दीजिएगा। साफ बोलता हूं, सुखी रहता हूं। मकर राशि, एकादश भाव में एक खास परिवर्तन धन का लाभ देगा। जुए, शेयर, सट्टा आदि से फायदा होगा और अकस्मात रुके धन की प्राप्ति अर्थात मकर के लिए बहुत शुभ है। कुंभ राशि, आप पर भरोसा करना लोगों के लिए भारी पड़ जाएगा। आपके लिए दसम भाव में है और नौकरी के छूटने की संभावना बहुत प्रबल है। कुंभ वाले भी फटाफट कुंडली दिखाएं, नहीं तो बॉस के साथ कुछ कस के बकझक होगा, परेशान हो सकते हैं। मीन राशि, मीन राशि के लिए खास परिवर्तन वृश्चिक राशि में नवम स्थान, शुक्र राहु साथ, तो एक तरह से संभोग से समाधि की तरफ वैराग्य आ जाएगा मन में। अचानक से मन विचलित होगा, किसी का कुछ राज का पर्दाफाश हो सकता है, किसी का रहस्य आपके सामने आ सकता है। गृहस्थ आश्रम को बुरी तरह से प्रभावित करेगा, ध्यान दीजिएगा, अन्यथा फंस जाएंगे। उपाय क्या करना है? रोज सुबह मौन रहते हुए शुक्र पर्वत पर यहां थोड़ा सा शहद लगाइएगा। यहां पर किसी भी फिंगर से लगा लीजिएगा, एक धक, एक, एक छोटा सा कुछ अपना शहद का ऐसे एक बूंद लेकर के। कब तक? 3 जनवरी तक करना है। 3 जनवरी 2021 तक शुक्र इसी राशि में है। इसके बाद इनका प्रवेश धनु में होगा, तब की तब देखेंगे। थैंक यू सो मच प्यार बनाए रखने के लिए। 20-21 दिसंबर को मुंबई में है। मुंबई में अगर कोई मिलना चाहता है तो 9910291850, 9999024099, 95604470000 पर कॉल न लगे तो व्हाट्सअप करिएगा। नमस्कार, जय जय शुक्रदेव महाराज की। नमस्ते।